नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 22 December 2020 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले स्पेक्ट्रम की नीलामी से संबंधित आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे। दूसरे नंबर पे फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ को अगर इंडिया में कैंपस खोलने की आज़ादी मिलती है तो मॉडल क्या होना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया की मोनाश यूनिवर्सिटी ने अपना कैंपस ओपन किया था साउथ अफ्रीका में, तो उस मॉडल से हम काफ़ी लेसन्स सीख सकते हैं। तीसरा आर्टिकल Srinivasa Ramanujan की लाइफ से संबंधित है, इसे हम डिटेल से डिस्कस करेंगे, यूपीएससी क्वेश्चन पूछ सकती हैं। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल स्पेक्ट्रम की नीलामी से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को कनेक्ट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में, लेकिन कंटेक्स्ट को डिस्कस करने से पहले हम बेसिक्स की बात करते हैं। सबसे पहले एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, स्पेक्ट्रम का क्या मतलब होता है? Spectrum is simply range of electromagnetic waves. Spectrum का मतलब होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की एक रेंज जिसका इस्तेमाल किया जाता है कम्युनिकेशन करियर्स के द्वारा, फॉर एग्जांपल टेलीकॉम कंपनीज के द्वारा डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए। जैसे आपको एग्जांपल की सहायता से बताऊं, 700 मेगाहर्ट्ज से लेके 800 मेगाहर्ट्ज का जो बैंड है इसे परचेज कर लिया गया है रिलायंस जियो के द्वारा अपने 5G के ऑपरेशंस चलाने के लिए। तो ये क्या है, 700 मेगाहर्ट्ज से, से 800 मेगाहर्ट्ज के बीच में ये रेंज जो है ये स्पेक्ट्रम है। समझ गए? स्पेक्ट्रम मतलब रेंज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जिसका इस्तेमाल किया जाता है कम्युनिकेशन करियर्स के द्वारा डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए। देखो, ये स्पेक्ट्रम नेचुरल रिसोर्स होता है। कोई भी ऐसा रिसोर्स जो एग्जिस्ट करता है बिना ह्यूमन काइंड के एक्शन के, वो नेचुरल रिसोर्स होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर कोल की माइंस या फिर आयरन की माइंस, ये सब क्या हैं? ये नेचुरल रिसोर्स हैं, नेशनल रिसोर्स हैं। सरकार का यानी पूरे देश का हक होता है इस रिसोर्स पर। तो उसी प्रकार से ये जो स्पेक्ट्रम होता है ये भी नेचुरल रिसोर्स है, स्टेट का कंट्रोल है इसके ऊपर और सरकार इसकी नीलामी करती है ताकि वेरियस टेलीकॉम कंपनीज इनका इस्तेमाल करके अपने ऑपरेशंस चला सकें और इससे सरकार को अच्छा खासा रेवेन्यू प्राप्त हो सके। और ये देखो पेरिसेबल रिसोर्स है। पेरिसेबल रिसोर्स कैसे? मान लीजिए अभी 2021 से लेके 2025 के बीच तक स्पेक्ट्रम की नीलामी होती है और अगर कोई नीलाम, अगर कोई स्पेक्ट्रम नहीं बिक पाता है, फॉर एग्जांपल 800 मेगाहर्ट्ज का जो स्पेक्ट्रम बैंड है वो नहीं बिक पाया है, तो फिर खाली पड़ा रहेगा ना, उसका कोई इस्तेमाल करेगा ही नहीं, कोई नहीं खरीदेगा तो पेरिस हो जाएगा। पाँच साल तक ये खाली पड़ा रहा। जैसे सिंपल सा एग्जांपल है ना, मान लीजिए आपके पास कोई घर है, आप उसको रेंट पर देना चाहते हो, तो अगर चार साल तक आपने उसको रेंट पर दिया ही नहीं तो फिर आपकी इनकम चली गई ना, वो इनकम वापस तो आ नहीं सकेगी क्योंकि चार साल तक खाली पड़ा रहा वो। उसी प्रकार से स्पेक्ट्रम को आप नीलाम करोगे पर्टिकुलर पीरियड के लिए तभी आपको रेवेन्यू प्राप्त होगा, अदरवाइज तो आपको लॉस हो जाएगा। तो ये हमने बात की बेसिक्स की। अब बात करते हैं कंटेक्स्ट की। यूनियन कैबिनेट ने अनाउंस किया है कि अगले साल मार्च में रेडियो स्पेक्ट्रम की नीलामी की जाएगी वेरियस बैंड्स के लिए, और यह नीलामी की जाएगी simultaneous multiple round ascending auction की सहायता से। इसके बारे में भी थोड़ा सा हम जान लेते हैं, ये साइमल्टेनियस मल्टीपल राउंड असेंडिंग होता क्या है। देखो, हमारे देश में जो एरियाज हैं जिनके लिए लाइसेंस की नीलामी हो जाती हो, होती है वो टोटल एरियाज हैं 22, यानी पूरे इंडिया को 22 सर्कल्स में डिवाइड किया गया है। जैसे हरियाणा एक सर्कल है, पंजाब एक सर्कल है, और नॉर्थ ईस्ट में जो स्टेट्स हैं उनको कंबाइन करके एक ही सर्कल बना दिया गया है। तो टोटल 22 टेलीकॉम सर्कल्स हैं हमारे देश में जिनके लिए स्पेक्ट्रम की नीलामी होती है। अब देखो, स्पेक्ट्रम की नीलामी ना सिर्फ इन 22 टेलीकॉम सर्कल्स के लिए होती है बल्कि अलग-अलग स्पेक्ट्रम के बैंड्स के लिए भी होती है। फॉर एग्जांपल 700 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी का बैंड है, 800 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी का बैंड है। उसी प्रकार से कई सारे बैंड्स हैं, 900 मेगाहर्ट्ज, 1800, 2100, 2300, 2500। तो काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स नीलामी के लिए अवेलेबल होते हैं। ऐसा नहीं कि 4-5 प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं और जल्द से जल्द उनको नीलाम कर दिया जाए, नहीं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स, जैसे 22 सर्कल्स हो गए और 22 सर्कल के लिए इतने सारे बैंड्स हो गए जिसके लिए टेलीकॉम कंपनीज नीलामी में हिस्सा लेती हैं। देखो होता क्या है, वेरियस टेलीकॉम कंपनीज पैकेज में डील लेना पसंद करती हैं। फॉर एग्जाम्पल जियो को ये लगता है अगर हमने राजस्थान लिया है, राजस्थान टेलीकॉम सर्कल के लिए हमने 700 मेगाहर्ट्ज का अगर लाइसेंस लिया है तो इसके साथ हमें राजस्थान के साथ लगते जो स्टेट्स हैं गुजरात, मध्य प्रदेश, उनका भी लाइसेंस मिल जाए 700 मेगाहर्ट्ज का, बहुत बढ़िया है। तो ये हम कॉम्बिनेशन पसंद करेंगे। इवन रिलायंस जियो को यह भी लग सकता है कि अगर हमने राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात जो साथ लगते स्टेट्स हैं इनके लिए अगर 700 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम का बैंड अगर लीज पर लिया है तो हमें 800 मेगाहर्ट्ज का मिल जाए तो और भी बढ़िया है, हम ज़्यादा बेहतर ढंग से ऑपरेशंस चला सकेंगे। तो इस प्रकार से पैकेज में डील लेना पसंद करती हैं टेलीकॉम कंपनीज। बट अगर सिंगल सिंगल आप नीलामी करोगे तो फिर वो पैकेज में डील नहीं ले सकेंगी। तो इसी का सॉल्यूशन है ये साइमल्टेनियस मल्टीपल राउंड असेंडिंग। इसका फायदा ये होता है कि टेलीकॉम कंपनीज चाहे अनचाहे ऐसा लाइसेंस नहीं लेती जिनसे उनको लॉस होता हो। पैकेज उनका बन जाता है, जो वो पैकेज बनाना चाहती हैं वो उसको बना पाती हैं, क्योंकि एक राउंड में बोली नहीं लगती, कई सारे राउंड्स होते हैं बोली के। फॉर एग्जांपल पहला राउंड, पहले राउंड में टेलीकॉम कंपनीज ने, अलग-अलग टेलीकॉम कंपनीज ने बताया कि हमें ये चाहिए, हमें ये चाहिए, और उसके लिए उन्होंने बिडिंग कर दी। तो राउंड के लास्ट में सबकी जो बिड है वो डिस्क्लोज हो गई, मतलब हाईएस्ट जो बिड है वो डिस्क्लोज हो गई। फिर दोबारा सेकंड राउंड होगा तो पता होगा कि किस टेलीकॉम कंपनी ने कौन सी हाईएस्ट बिड की है, कौन से टेलीकॉम सर्कल के लाइसेंस के लिए, किस बैंड के लिए। तो सेकंड राउंड में जो टेलीकॉम कंपनीज हैं अपनी बिड चेंज भी कर सकती हैं, क्योंकि उनको वो पैकेज चाहिए जो उनको सूट करता हो, उसी हिसाब से वो अपनी बिड जो है वो चेंज कर सकती हैं। तीसरे राउंड में भी ऐसा ही होगा, मतलब हर राउंड के बाद हाईएस्ट जो बिड है वो डिस्क्लोज कर दी जाएगी, ताकि अगले राउंड में अगर कोई टेलीकॉम कंपनी अपनी पास्ट बिड को चेंज करना चाहती है तो चेंज कर सके। तो ऐसा चलता जाएगा तब तक जब तक कि ऐसा राउंड ना आ जाए जिसमें कोई भी कंपनी नई बिड ना लगाए। तो ये वो राउंड होगा जिसमें सभी कंपनीज को अपने मन चाहे पैकेज जो है वो मिल जाएंगे, मतलब जितना वो पैसा लगाना चाहते हैं, जो वो पैकेज लेना चाहते हैं, उस पैसे के हिसाब से उस पर वो सेटिस्फाई हो जाएंगी। तो ये है साइमल्टेनियस मल्टीपल राउंड असेंडिंग, मतलब छोटे से थोड़े पैसे से शुरुआत होती है बिडिंग में और कंपनीज धीरे धीरे ज़्यादा बिड लगाती रहती हैं। इसका फ़ायदा ये होता है टेलीकॉम कंपनीज को लॉस नहीं होता, मतलब ऐसा नहीं होता कि उनको ये लाइसेंस चाहिए नहीं था इतने पैसे में, लेकिन उन्होंने बहुत ज़्यादा बिड लगा दी और ज़्यादा महंगे में वो उन्होंने ये लाइसेंस परचेज कर लिया, ऐसा नहीं होगा इससे। तो ये हमने बात कर ली कंटेक्स्ट की। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है telecom regulatory authority of India यानी ट्राई के रिकमेंडेशंस के बाद सरकार ये प्लान कर रही है 700, 800, 9, 900 मेगाहर्ट्ज के जो बैंड्स हैं स्पेक्ट्रम के उनको नीलाम किया जाए और मिड बैंड फ्रीक्वेंसीज में 1800 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी बैंड, 2100, 2300, 2500 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी बैंड, इन सबको नीलाम किया जाए 22 टेलीकॉम सर्कल्स के लिए। टोटल जो स्पेक्ट्रम नीलाम किया जाएगा सरकार के द्वारा अगले साल मार्च में वो होगा बाईस सौ इक्यावन मेगाहर्ट्ज का, जबकि 2016 में सरकार की तरफ से जब नीलामी की गई थी तो उस समय 2355 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी बैंड को नीलाम किया गया था। सरकार ने सोचा ये था कि पिछली बार यानी 2016 में स्पेक्ट्रम को नीलाम करके 90 बिलियन डॉलर्स का रेवेन्यू हासिल होगा। हुआ कितना? बहुत ही कम, ऑलमोस्ट वन टेंथ, 9 बिलियन डॉलर्स आप मान लीजिए। और 700 मेगाहर्ट्ज जो फ्रीक्वेंसी बैंड है वो तो देखो बिका ही नहीं था। और देखो ये जो 700 मेगाहर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी बैंड है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
क्यों? क्योंकि देखो, एक तो इस बैंड में यानी इस फ्रीक्वेंसी रेंज में अगर रेडियो वेव्स ट्रांसमिट की जाती हैं तो वो बिल्डिंग्स को पेनिट्रेट कर सकती हैं और कवरेज काफ़ी अच्छा मिलता है। यानी टेलीकॉम ऑपरेशंस चलाने के लिए ये 700 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी बैंड अच्छा है। ये नहीं बिक पाया, इसका मतलब कुछ ना कुछ तो रीज़न होगा जिसकी वजह से टेलीकॉम कंपनीज ने इसे नहीं खरीदा। अब इसके बाद राइटर चार फैक्टर्स बताते हैं जो कि इफेक्ट करते हैं स्पेक्ट्रम की नीलामी रेवेन्यू को। सबसे पहला फैक्टर है रिजर्व प्राइस। रिजर्व प्राइस मतलब वो प्राइस जिस पर बोली स्टार्ट होती है। जैसे मान लीजिए एक पेन की बोली लगा रहे हो आप, तो बोली स्टार्ट किससे होगी? दस रुपए से। शुरू में बेसिक जो प्राइस है, बेस प्राइस, वो दस रुपए होगा। इसे ही कहा जाता है रिजर्व प्राइस। हाईएस्ट तो कोई आगे लगा सकता है जो भी बोली में पार्टिसिपेट कर रही हैं, लेकिन मिनिमम प्राइस जिस पे वो पेन बिकेगा वो है रिजर्व प्राइस, जहां से बोली स्टार्ट होती है। तो राइटर ये कहते हैं, देखो अगर ज्यादा रिजर्व प्राइस होगा स्पेक्ट्रम का तो ऐसा लगता है कि हाँ ज़्यादा रिजर्व प्राइस है तो इससे रेवेन्यू ज़्यादा प्राप्त होगा सरकार को। नहीं, ऐसा नहीं है। हाँ थोड़ा बहुत ज़्यादा होगा तो चलेगा, लेकिन एक लेवल से ज़्यादा अगर रिजर्व प्राइस रख दिया जाएगा सरकार के द्वारा तो फिर टेलीकॉम कंपनीज नहीं परचेज करेंगी, वो किसी दूसरे बैंड से काम चला लेंगी या फिर कम ही बैंड खरीदेंगी, कम ही बैंड लीज पर लेंगी। तो इसलिए पिछली बार यही हुआ था 2016 में, सरकार ने स्पेक्ट्रम का रिजर्व प्राइस इतना ज़्यादा रख दिया कि कंपनीज को लग रहा था कि अरे इतना महंगा स्पेक्ट्रम कौन खरीदेगा, उन्होंने नहीं खरीदा, जैसे तैसे करके उन्होंने काम चला लिया। तो अभी सरकार को ये सोचना चाहिए, हालांकि 2016 के अपेक्षाकृत इस साल काफ़ी कम बेस प्राइस रखा गया है, यानी काम, काफ़ी कम रिजर्व प्राइस रखा गया है, लेकिन राइटर के अनुसार वो भी काफ़ी ज़्यादा है। तो सरकार ये देखे कि ज़्यादा रिजर्व प्राइस ना रखे, अदरवाइज खरीदेंगे नहीं टेलीकॉम कंपनीज वाले उस स्पेक्ट्रम को। उसके बाद नेक्स्ट है over the top providers. Over the top providers मतलब देखो आजकल आपको पता है काफ़ी सारे ऐसी कंपनीज हैं जो वॉइस कॉलिंग की सर्विस प्रोवाइड करते हैं, जिसे कहा जाता है वॉइस ओवर आईपी। अब जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर ऐसे होंगे जो वॉइस ओवर आईपी सर्विस का इस्तेमाल करते हैं, वॉइस ओवर आईपी सर्विस समझते हो ना, जैसे व्हाट्सएप पे आप कॉल कर सकते हो इंटरनेट के माध्यम से, इवन टेलीग्राम में ये फैसिलिटी अवेलेबल है, आप इंटरनेट के माध्यम से वॉइस कॉल कर सकते हो। तो राइटर कहना चाहते हैं जितने ज़्यादा यूजर्स इस सर्विस का इस्तेमाल करेंगे उतना ही कम इच्छुक होंगे टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स स्पेक्ट्रम के लिए। समझ गए? मतलब अगर इस सर्विस के इस्तेमाल करने वाले लोगों की संख्या इंक्रीज होती है तो टेलीकॉम कंपनीज कम पे करने के लिए इंटरेस्टेड होंगी स्पेक्ट्रम की नीलामी में। नेक्स्ट है अनलाइसेंस्ड स्पेक्ट्रम फॉर वाईफाई, ये दूसरे पॉइंट से मिलता जुलता है। देखो काफ़ी सारी गवर्नमेंट्स क्या करती हैं, कुछ स्पेक्ट्रम को नीलाम करती ही नहीं है, उसको अनलाइसेंस्ड छोड़ देती है ताकि उसका इस्तेमाल किया जा सके वाईफाई के लिए। जितना ज़्यादा ये अनलाइसेंस्ड स्पेक्ट्रम छोड़ा जाता है वाईफाई के लिए सरकार के द्वारा, उतनी ही कम डिमांड होती है लाइसेंस्ड स्पेक्ट्रम की। लेकिन इसका फ़ायदा ये होता है, जैसे अब सरकार की वो स्कीम है पीएम वानी, उसके लिए तो वाईफाई हॉटस्पॉट्स लगाने पड़ेंगे ना जगह जगह पर, तो अगर ज़्यादा अनलाइसेंस्ड स्पेक्ट्रम छोड़ा जाता है वाईफाई के लिए तो वो स्कीम बेहतर ढंग से इंप्लीमेंट की जा सकती है। चौथा पॉइंट है विजिबिलिटी ऑफ स्पेक्ट्रम। देखो अभी सरकार ने ये क्लैरिफाई नहीं किया है कि सरकार इसके बाद यानी मार्च के बाद जो नीलामी की प्रोसेस स्टार्ट करेगी उसमें कौन-कौन से फ्रीक्वेंसी बैंड को नीलाम किया जाएगा। तो टेलीकॉम कंपनीज असमंजस में हैं कि अपने पैसे बचाए जाएं मार्च वाली नीलामी में, क्या सरकार इससे बेहतर फ्रीक्वेंसी बैंड्स को नीलाम करेगी आगे किसी नीलामी में। तो एक क्लियर रोड मैप सरकार के द्वारा प्रोवाइड किया जाना चाहिए। मार्च के बाद अगर फ्रीक्वेंसी बैंड्स की नीलामी होगी यानी स्पेक्ट्रम की नीलामी होगी तो उसमें कौन-कौन से फ्रीक्वेंसी बैंड्स उपलब्ध होंगे नीलामी के लिए, ताकि टेलीकॉम कंपनीज अच्छे से डिसाइड कर सकें कि अभी उन्हें कितने पैसे इन्वेस्ट करने हैं या फिर उन्हें इंतजार करना है साल के अंत में जो नीलामी होगी स्पेक्ट्रम की उसके लिए। इसके बाद कुछ सजेशंस दिए जाते हैं राइटर के द्वारा। जैसा हमने शुरुआत में डिस्कस किया, स्पेक्ट्रम देखो एक पेरिसेबल स्केर्स रिसोर्स है, मतलब अगर एक निश्चित समय में इसका इस्तेमाल नहीं किया गया तो वो फिर वैल्यू लॉस्ट हो जाती है, सरकार को रेवेन्यू का लॉस हो जाता है। और अभी तो देखो आपको पता है कोविड नाइन्टीन की महामारी के बाद घर से काम ज़्यादा हो रहा है, यानी डेटा का ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, तो इसलिए सरकार को कुछ बातें ध्यान में रखने की आवश्यकता है स्पेक्ट्रम की नीलामी में, ताकि सरकार को रेवेन्यू भी मिल सके और टेलीकॉम कंपनीज को भी फायदा हो। सबसे पहला सजेशन है रीविजिट ऑफ रिजर्व प्राइस। वैसे कम किए गए हैं सरकार की तरफ से रिजर्व प्राइस, लेकिन इसे और ज़्यादा कम करने की आवश्यकता है। इसके बाद next suggestion more unlicensed spectrum. हालांकि देखो इससे कम रेवेन्यू प्राप्त होगा, क्योंकि जैसा हमने डिस्कस किया जितना ज़्यादा अनलाइसेंस्ड स्पेक्ट्रम होगा उतनी ही कम डिमांड होगी लाइसेंस्ड स्पेक्ट्रम की, बट एक निश्चित फ्रीक्वेंसी बैंड में ये छोड़ा जाए अनलाइसेंस्ड स्पेक्ट्रम और इसका इस्तेमाल किया जाए पब्लिक वाईफाई प्रोजेक्ट के डिप्लॉयमेंट के लिए, यानी पीएम वानी प्रोजेक्ट की इंप्लीमेंटेशन के लिए। नेक्स्ट है विजिबिलिटी ऑफ फ्यूचर ऑक्शंस, मतलब फ्यूचर में कौन सी बोली लगने वाली है कौन से फ्रीक्वेंसी बैंड्स की, वो आप अभी से बता दो ताकि टेलीकॉम कंपनीज डिसाइड कर सकें। नेक्स्ट देखो ओवर द टॉप जो ये फर्म्स हैं जो ना सिर्फ जैसे नेटफ्लिक्स, अमेजोन ना सिर्फ सिनेमा वाला कंटेंट प्रोवाइड करती हैं बल्कि वॉइस ओवर आईपी की सर्विस भी प्रोवाइड करती हैं। अब ministry of information and broadcasting के द्वारा इनको रेगुलेट किया जाएगा तो ये भी बताना चाहिए सरकार को साफ-साफ कि क्या रेगुलेट किया जाएगा, क्या नहीं रेगुलेट किया जाएगा, ताकि टेलीकॉम कंपनीज और ओवर द टॉप फर्म्स आपस में हाथ मिला सकें बेस्ट सर्विसेज जनता को प्रोवाइड करने के लिए। तो ये कुछ सजेशंस हैं। कंक्लूजन की बात करें, देखो पोल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन, इनको इस साल इकोनॉमी के लिए नोबेल प्राइज मिला है क्योंकि इन्होंने ये जो ऑक्शन का तरीका है एस एम आर ए, पूरा नाम है simultaneous multiple round ascending auctions, ये एक सक्सेसफुल तरीका है बोली लगवाने के लिए लाइसेंसेस का। बट देखो सरकार ने अगर इन सजेशंस पर ध्यान नहीं दिया तो इस मेथडोलॉजी का इस्तेमाल करने के बावजूद सरकार को कम रेवेन्यू प्राप्त होगा। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया स्पेक्ट्रम की नीलामी से संबंधित। इसके बाद next article lessons from Monash University के मॉडल से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। सबसे पहले बात करते हैं बैकग्राउंड की। देखो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में रेकमेंड किया गया है कि टॉप 100 में जो यूनिवर्सिटीज़ आती हैं, यानी वर्ल्ड में वो यूनिवर्सिटीज़ जिनकी रैंकिंग टॉप 100 में आती हैं, उनको अलाउ किया जाए इंडिया में कैंपस ओपन करने के लिए, इंडिया में ऑपरेट करने के लिए। इस रिकमेंडेशन पे काफ़ी सारी चर्चा हुई है, लेकिन चर्चा में कुछ जो एस्पेक्ट्स हैं वो मिसिंग है। राइटर उन्हीं एस्पेक्ट्स को कवर करने की कोशिश करते हैं इस आर्टिकल में। राइटर कहते हैं आईबीसीज यानी इंटरनेशनल ब्रांच कैंपसेस, मतलब यूनिवर्सिटी का, एक यूनिवर्सिटी का जो कैंपस है वो दूसरे देश में है तो उसे आप कह सकते हो इंटरनेशनल ब्रांच कैंपस। तो राइटर ये कहते हैं, देखो हमारे देश में जब बात होती है कि फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ को अलाउ किया जाए इंडिया में ऑपरेट करने के लिए, तो एक ही मॉडल पर चर्चा होती है कि फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ इंडिया में अपना कैंपस इस्टेब्लिश करें और वो मॉडल, वो कैंपस जो हो पूरी तरह से सेल्फ फंडेड हो। मतलब फॉरेन यूनिवर्सिटी का कैंपस यहाँ पर पैसों का कोर्स लॉन्च करें और जो रेवेन्यू उनको प्राप्त हो उससे वो अपना खर्चा चलाएं। बट देखो और भी काफ़ी सारे मॉडल्स हैं, जैसे मान लीजिए किसी फॉरेन यूनिवर्सिटी का कैंपस इंडिया में इस्टेब्लिश होता है तो उसे थोड़ा बहुत गवर्नमेंट के द्वारा सपोर्ट किया जाता है, किया जा सकता है, या फिर फुली भी सपोर्ट किया जा सकता है, या फिर किसी फॉरेन यूनिवर्सिटी का कैंपस जब इंडिया में इस्टेब्लिश होता है तो उसे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा सपोर्ट किया जा सकता है। वो कैंपस अपना खर्चा कम करने के लिए गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ को अवेल कर सकता है या फिर किसी लोकल पार्टनर के साथ कोलाबरेट कर सकता है, किसी लोकल यूनिवर्सिटी के कैंपस में अपना कैंपस इस्टेब्लिश कर सकता है। बहुत सारे मॉडल्स हैं जिनकी सहायता से कोई फॉरेन यूनिवर्सिटी इंडिया में कैंपस इस्टेब्लिश कर सकती है। राइटर के अनुसार काफ़ी सारी सक्सेस स्टोरीज भी हैं और फेलियर स्टोरीज भी हैं, फेलियर भी हैं। तो हमें सक्सेस स्टोरीज और फेलियर दोनों से सीखना होगा।
अभी आज के समय में देखो 80 देशों में 300 के आसपास इंटरनेशनल ब्रांच कैंपसेस जो हैं वो ऑपरेट कर रही हैं। ज़्यादातर ये जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनके कैंपस दूसरे देशों में हैं वो यूएसए, यूके, ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस और रशिया की हैं। और जिन देशों में सबसे ज़्यादा कैंपसेस हैं फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ के वो देश हैं चाइना, मलेशिया, कतर, सिंगापुर। और देखो हैरानी की बात यह है, इंडिया के भी प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के कुछ कैंपसेस हैं ऑस्ट्रेलिया में, मॉरिशस में, उज्बेकिस्तान में, सिंगापुर में, नेपाल में और श्रीलंका में। इसके बाद आर्टिकल में एक केस स्टडी डिस्कस की जाती है। देखो ऑस्ट्रेलिया की मोनाश यूनिवर्सिटी है, इसका ब्रांच कैंपस इस्टाब्लिश हुआ था साउथ अफ्रीका में 2001 में। 2001 से लेकर 2019 के बीच ये कैंपस ऑपरेट होता रहा। और क्या कुछ हमें सीखने को मिलता है इस कैंपस के ऑपरेशंस से साउथ अफ्रीका में, वो हम जानेंगे। लेकिन पहले जानते हैं 2001 से लेकर 2019 के बीच कैसे मोनाश यूनिवर्सिटी के कैंपस ने ऑपरेट किया साउथ अफ्रीका में। देखो साउथ अफ्रीका का रेगुलेटरी फ्रेमवर्क ऐसा है कि ये फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ को अलाउ करता है कि फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ साउथ अफ्रीका में आके ऑपरेट कर सकती हैं एज ए प्राइवेट एंटिटीज़, मतलब उनको साउथ अफ्रीका में रजिस्टर करवाना होगा एज ए कंपनी। हाँ, अगर कोई फॉरेन यूनिवर्सिटी साउथ अफ्रीका में आती है तो वो यूनिवर्सिटी टैग का इस्तेमाल नहीं कर सकती, वो ऐसी डिग्रीज या फिर डिप्लोमाज दे सकती हैं जिनकी मान्यता तो होगी लेकिन वो यूनिवर्सिटी टैग का इस्तेमाल नहीं कर सकेंगी। जैसे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी साउथ अफ्रीका में जाती है, अपना कैंपस इस्टाब्लिश करती है, तो वो कैंपस प्राइवेट एंटिटी के तौर पर यानी कंपनी के तौर पर रजिस्टर्ड होगा और वो कैंपस अपने नाम में यूनिवर्सिटी का इस्तेमाल नहीं करेगा। तो मोनाश यूनिवर्सिटी का कैंपस जब इस्टाब्लिश हुआ साउथ अफ्रीका में, उसका रजिस्ट्रेशन हुआ 2001 में और नाम था मोनाश साउथ अफ्रीका यानी MSA। Monash वैसे ऑस्ट्रेलिया की एक पब्लिक यूनिवर्सिटी है यानी सरकारी यूनिवर्सिटी है और अभी वर्ल्ड रैंकिंग में QS वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में टॉप 100 में आती है। इसका कैंपस चाइना और मलेशिया में भी है, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं साउथ अफ्रीका में जो कैंपस है। देखो MSA में यानी मोनाश साउथ अफ्रीका कैंपस में स्टूडेंट्स की पॉपुलेशन बढ़ के हो गई 4000 2018 में और आधे 4000 में से साउथ अफ्रीका में से थे, बाकी 40% दूसरे अफ्रीकन कंट्रीज से थे। मोनाश ऑस्ट्रेलिया ने अपने साउथ अफ्रीका के कैंपस में 130 मिलियन डॉलर्स इन्वेस्ट किए 2013 तक। उसके बाद 2013 के बाद क्या हुआ, मोनाश साउथ अफ्रीका का जो कैंपस है उसने एक जॉइंट वेंचर बना लिया USA based majority owner Laureate Education के साथ 2013 में, यानी एक पार्टनरशिप इस्टाब्लिश कर ली 2013 में US based majority owner Laureate Education company के साथ में। इस पार्टनरशिप एग्रीमेंट के तहत मोनाश यूनिवर्सिटी ने अपने 75% शेयर्स बेच दिए साउथ अफ्रीका के कैंपस के लॉरिएट एजुकेशन कंपनी को। उसके बाद 2018 में क्या हुआ, मोनाश और लॉरिएट एजुकेशन कंपनी ने मिलकर डिसाइड किया कि हम जो ओनरशिप है इस कैंपस, कैंपस की ट्रांसफर कर देते हैं एक इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन को, जो कि साउथ अफ्रीका का है। ये एक सब्सिडरी है A D V tech group की। तो नाम है अभी इस कैंपस का इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन MSA, और मोनाश यूनिवर्सिटी जो है वो बाहर निकल गई है साउथ अफ्रीका के कैंपस से। तो ये आपको इतना ज़्यादा डिटेल से याद रखने की आवश्यकता नहीं है, इतना कुछ भी ज़रूरी नहीं है। बस एक केस स्टडी हम डिस्कस कर रहे हैं कि इस केस स्टडी से हम लेसन्स क्या सीख सकते हैं। देखो, पहला लेसन तो ये है कि जब कोई फॉरेन यूनिवर्सिटी दूसरे देश में अपना कैंपस इस्टेब्लिश करती है तो वहां पर कोई ज़रूरी नहीं ये रिफ्लेक्ट होगा कि ये एक यूनिवर्सिटी है। फॉर एग्जांपल ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी अगर इंडिया में अपना कैंपस इस्टेब्लिश करती है तो कोई ज़रूरी नहीं कैंपस का नाम फेमस होगा या फिर कैंपस में यूनिवर्सिटी नाम रिफ्लेक्ट होगा या फिर वो कैंपस यूनिवर्सिटी के तौर पे काम करेगा। जैसा कि मोनाश यूनिवर्सिटी के साथ था, उन्होंने अपना कैंपस इस्टेब्लिश किया साउथ अफ्रीका में, लेकिन यूनिवर्सिटी टैग का इस्तेमाल वो नहीं कर सकते थे। दूसरा लेसन ये देखने को मिलता है कि टॉप 100 में जो यूनिवर्सिटीज़ आती हैं वो भी दूसरे देश में जब अपना कैंपस इस्टेब्लिश करती हैं तो वो भी लोकल प्राइवेट इंस्टीट्यूशन के तौर पे काम कर सकती हैं मर्जर और एक्विजिशन की सहायता से, यानी किसी लोकल जो इंस्टीट्यूशन है उसमें मर्ज कर दिया जाए, यानी या फिर उसको मिला लिया जाए अपने कैंपस में, या फिर एक्वायर कर लिया जाए। इनकी सहायता से कोई foreign university local private institution के तौर पर भी काम कर सकती है। नेक्स्ट, इंश्योरिंग पैरिटी। इसका मतलब यह है, देखो मोनाश यूनिवर्सिटी जो थी ऑस्ट्रेलिया की थी। ऑस्ट्रेलिया में जो उनके द्वारा कोर्सेज ऑफर किए जाते थे, जैसी क्वालिटी के कोर्सेज ऑफर किए जाते थे वैसी क्वालिटी के कोर्सेज ऑफर करना मुश्किल साबित हो रहा था साउथ अफ्रीका में। तो फॉरेन यूनिवर्सिटी जब दूसरे देश में अपना कैंपस इस्टेब्लिश करती है तो क्वालिटी मैच करने में काफ़ी दिक्कत आती है। Next, domestic market demand. Domestically market की डिमांड अलग-अलग होती है। जैसे ऑस्ट्रेलिया में डिमांड किसी अलग कोर्स की है, इंडिया में डिमांड किसी अलग कोर्स की है, साउथ अफ्रीका में डिमांड किसी अलग कोर्स की है। Finally, limitations in substituting existing institutions. जैसे इंडिया में देखो आईआईटीज जो हैं उनकी इंपॉर्टेंस कम होने वाली नहीं है, तो उसी प्रकार से आर्टिकल में कहा जाता है जो एग्जिस्टिंग इंस्टीट्यूशंस हैं उनको उनके अल्टरनेटिव के तौर पे अपने आप को साबित करना आसान नहीं होगा। तो ये पांच लेसन्स हैं जो हम सीख सकते हैं मोनाश मॉडल से। कंक्लूजन में कहा जाता है, देखो सरकार के जो ऑब्जेक्टिव है ना कि फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ को इंडिया में ब्रांच ओपन करने के लिए अलाउ किया जाए। सरकार के वो ऑब्जेक्टिव्स अलग हैं, अगर सरकार ने अलाउ भी कर दिया तो वो ऑब्जेक्टिव्स सर्व नहीं होंगे। तो इसलिए अलग-अलग जो मॉडल्स हैं जिसके बेस पे फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ इंडिया में कैंपस इस्टेब्लिश करके ऑपरेट कर सकती हैं, उन मॉडल्स पर भी चर्चा करने की आवश्यकता है, उन मॉडल्स को भी एक बार कंसिडर करने की आवश्यकता है। ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया मोनाश यूनिवर्सिटी के मॉडल से संबंधित, कहाँ पे? साउथ अफ्रीका में। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल श्रीनिवास रामानुजन की महानता से संबंधित है, उनकी लाइफ, उनके काम और उनकी काम की एप्लीकेशंस से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को कनेक्ट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल में। सबसे पहले बात करते हैं रामानुजन की लाइफ के बारे में। उनका जन्म हुआ 20 December अठारह सौ सतासी को। आज उनका जन्मदिन है और इसी दिन को मैथमेटिक्स डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। देखो, उन्होंने सेल्फ एजुकेशन हासिल की। जैसे कई बार पूछते हैं कि आपने कोचिंग से कहाँ कहाँ से ली? नहीं, मैंने कोचिंग नहीं ली, मैंने अपने आप से तैयारी की। तो उसी प्रकार से इन्होंने अपने आप से एजुकेशन हासिल की। इन्होंने मैथमेटिक्स में बहुत ज़्यादा एक्सीलेंस हासिल की, जबकि इन्होंने दूसरे सब्जेक्ट्स को नेग्लेक्ट कर दिया। ये अपने प्री यूनिवर्सिटी कोर्स को कंप्लीट नहीं कर सके थे। 1908 में इन्होंने पढ़ाई छोड़ दी, लेकिन इन्होंने मैथमेटिक्स में रिसर्च करना नहीं छोड़ा। 1910 तक ये गरीबी से संघर्ष करते रहे। उसके बाद रामचंद्र राव, ये डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे नेल्लोर के, इन्होंने मंथली अलाउंस प्रोवाइड करना स्टार्ट किया अपनी जेब से। मतलब कितने अच्छे कलेक्टर थे ये रामाचंद्रन राव, जिन्होंने अपनी जेब से मंथली अलाउंस प्रोवाइड करना स्टार्ट किया रामानुजन को, ताकि ये अपनी रिसर्च को परस्यू कर सकें। तो दो सालों तक ऐसा चलता रहा। उसके बाद रामानुजन ने मद्रास पोर्ट ट्रस्ट में एक क्लर्क की नौकरी हासिल की और क्लर्क के तौर पे काम करना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद इन्होंने British mathematician G H Hardy से संपर्क किया और उनके कहने पर इंग्लैंड चले गए 1914 में। पाँच सालों तक रामानुजन जी एच हार्डी के साथ मिलकर काम करते रहे 1914 से लेकर 1919 के बीच, और इस दौरान 20 से ज़्यादा रिसर्च पेपर्स को पब्लिश किया। और इसी दौरान उनको डॉक्टरेट की उपाधि से नवाजा गया था और रॉयल सोसाइटी का फेलो बनाया गया था। जब वो वापस आए 1919 में तो उनकी रेपुटेशन तब तक काफ़ी ज़्यादा बन चुकी थी। मतलब ऐसी रेपुटेशन जो इससे पहले किसी भी इंडियन ने एंजॉय नहीं की थी। उसके बाद देखो एक साल और तक वो जिंदा रहे और 1920 में उनकी डेथ हो गई। मतलब बहुत ही ज़्यादा यंग एज में इनकी डेथ हो गई। तैंतीस साल के थे सिर्फ ये। अठारह सौ सतासी में इनका जन्म हुआ था और 1920 में इनकी डेथ हो गई। और तैंतीस साल की उम्र में इन्होंने कितनी ज़्यादा अचीवमेंट्स हासिल की।
शुरू में कहा गया कि इनकी डेथ हुई है ट्यूबरक्लोसिस के कारण, लेकिन बाद में रिवाइज किया गया कि इनकी डेथ हुई है हेपेटिक एमोइबाइसिस के कारण। इस डिजीज़ में क्या होता है, बॉडी पर मल्टीपल एरियाज पर पस डेवलप हो जाता है। तो 1919 से लेकर 1920 के बीच रामानुजन इंडिया में रहे और इस दौरान उन्होंने बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ अपने रिसर्च वर्क को कंटिन्यू किया। अब बात करते हैं रामानुजन के रिसर्च वर्क की। देखो, जब तक वो इंग्लैंड नहीं गए थे, 1914 में तो इंग्लैंड चले गए थे रामानुजन, उससे पहले उन्होंने काफ़ी सारे मैथमेटिकल रिजल्ट्स को रिकॉर्ड किया और ये रिजल्ट्स मोस्टली इक्वेशंस की फॉर्म में थे। रामानुजन ने इन रिजल्ट्स को अपनी नोटबुक्स में नोट किया। ऐसी तीन नोटबुक्स थी जिनको अभी भी प्रिजर्व किया गया है और बाद में एक नोटबुक और लिखी गई रामानुजन के द्वारा जब वो 1919 में इंडिया आ गए, यानी 1919 और से लेकर 1920 के बीच में। टुगेदर देखो टोटल 4000 के आसपास रिजल्ट्स प्रोड्यूस किए गए रामानुजन के द्वारा अपने काम में, और बहुत सारे उनके जो रिजल्ट्स हैं वो डीप इंट्यूशन और इनसाइट्स के आधार पर हैं। मतलब इंट्यूशन समझते हो ना, मेरी इंट्यूशन कहती है कि आपका इस बार सिलेक्शन होगा। जब मैंने ये बात बोली तो मेरे पास कोई रीजनिंग नहीं है, मतलब कोई प्रूफ नहीं है जिसके बेस पे मैं ये कह सकूं कि हाँ सिलेक्शन होगा ही। बस अंदर से आवाज़ आ रही है कि इंस्टिंक्ट बोल रहा है कि ये समझ में आता है कि इस बार सिलेक्शन आपका होगा। तो ये इंट्यूशन का एक एग्जाम्पल है। तो रामानुजन ने इतने सारे जो रिजल्ट्स प्रोड्यूस किए, उन्होंने प्रूफ्स रिकॉर्ड नहीं किए उनके। अब आने वाली जो जनरेशन्स हैं वो इन रिजल्ट्स को लेंगी और इन पर फर्दर रिसर्च करेंगी, और काफ़ी सारे ऐसे काम हैं भी रामानुजन के जिन पर अभी रिसर्च चल भी रही है और काफ़ी ऐसे हैं जिन पर रिसर्च हो भी चुकी है। रामानुजन का जो काम था वो था number theory, infinite series analysis और मैथमेटिक्स में कुछ और एरियाज। उनके कुछ कंट्रीब्यूशंस की हम अगर बात करें, उन्होंने काफ़ी सारे फॉर्मूलाज दिए हैं पाई की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए, और वो भी ग्रेट एक्यूरेसी के साथ। एक्यूरेसी कहाँ तक? बिलियन ऑफ डिजिट्स तक। इसके अलावा उन्होंने पार्टीशन फंक्शंस पर रिसर्च की। पार्टीशन मतलब जैसे चार को आप कैसे लिख सकते हो, one plus one plus one या फिर वन प्लस थ्री, तो इस पर उन्होंने रिसर्च की। इसके अलावा मॉडुलर फॉर्म्स और हाइपर ज्योमेट्रिक सीरीज, इन पर भी रिसर्च की गई। एप्लीकेशंस की बात करें, रामानुजन के काम की एप्लीकेशंस क्या हैं? देखो, वैसे तो एक मैथमेटिशियन जो होते हैं वो पेंटर की तरह होते हैं या फिर पोइट की तरह होते हैं। ये बात बोली थी G S G H Hardy के द्वारा। जैसे पेंटर है, पोइट है, उनके काम की समाज में एज सच सीधा सीधा एप्लीकेशन नहीं होती। जैसे किसी ने कोई मेडिसिन डेवलप कर दी तो उसकी तो एप्लीकेशन है ना, उस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाएगा इस डिजीज़ के इलाज के लिए। बट पेंटर के काम की, पोइट के काम की समाज में सीधा एप्लीकेशंस नहीं होती। उसी प्रकार से मैथमेटिशियन का जो काम होता है उसकी सीधी एप्लीकेशन नहीं होती, बट एक मैथमेटिशियन का जो, जो की जो रिसर्च है वो इस बात से उसकी सिग्निफिकेंस बढ़ जाती है कि उस रिसर्च ने क्या दूसरे मैथमेटिकल आइडियाज़ के साथ कनेक्ट किया है या फिर नहीं किया है। तो रामानुजन की जो रिसर्च थी वो काफ़ी अच्छी थी, उन्होंने काफ़ी सारे मैथमेटिकल आइडियाज़ के साथ में कनेक्ट किया। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स भी राइटर के द्वारा दिए जाते हैं। उनके द्वारा 1916 में एक रामानुजन कंजेक्चर पब्लिश किया गया था जो बाद में प्रूव हो गया 1973 में इसे प्रूव किया गया पियरे डेलिग्ने के द्वारा। रामानुजन के इस कंजेक्चर ने बाद में थ्योरी ऑफ गैलोइस रिप्रेजेंटेशन की डेवलपमेंट को भी इंस्पायर किया और इस थ्योरी को बाद में एम्प्लॉय किया गया था Andrew Wiles proof of Fermat last theorem जो कि पब्लिश हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में। हाल ही में पिछले कुछ सालों में रामानुजन के काम की एप्लीकेशंस पता लगती हैं सिग्नल प्रोसेसिंग में to identify periodic information, for example Fourier analysis जैसी। मोक थीटा फंक्शंस जो कि राम, जिस पर रामानुजन ने काम किया था, इनकी एप्लीकेशंस हैं स्टडी ऑफ ब्लैक होल्स में। लास्ट में कंक्लूजन में कहा जाता है कि रामानुजन अपनी एज से काफ़ी आगे थे। मतलब जैसे कई बार बोलते नहीं कि छठी क्लास का बच्चा है दसवीं के क्वेश्चन सोल्व कर लेता है, ये तो अपनी एज से काफ़ी आगे थे। और आज उनका जन्म दिवस है, उनसे इंस्पायरेशन लेने की आवश्यकता है। तमिलनाडु में जो उनका घर था उसे अब कन्वर्ट कर दिया गया है म्यूजियम के रूप में शास्त्रा यूनिवर्सिटी के द्वारा। देखो, रामानुजन की ग्रेटनेस इस बात से नहीं है कि वो गरीब आदमी थे और उन्होंने इंग्लैंड में जाकर रिसर्च की, नहीं, उनका काम काफ़ी ज़्यादा डाइवर्स है, बिल्कुल ओरिजिनल है और वो अपने टाइम से काफ़ी आगे थे। जैसे आइंस्टाइन की कई जो थ्योरीज दी गई थी उन पर अभी भी काम चल रहा है, उसी प्रकार से रामानुजन ने मैथमेटिक्स में आइंस्टाइन जैसा काम किया। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया रामानुजन के बारे में और हमारे हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.